ये सुनते हैं यशपाल जैन जी की कहानी, सबसे बड़ा धर्म। एक राजा था, उसके चार लड़के थे। एक दिन राजा ने उन्हें बुलाकर कहा, जाओ किसी धर्मात्मा को खोज लाओ, जो सबसे बड़े धर्मात्मा को लावेगा, उसी को गद्दी पर बिठा दूँगा। चारों लड़के चले गए। कुछ दिन बाद बड़ा लड़का लौटा। वह अपने साथ एक सेठ को लाया था। उसने राजा से कहा, यह सेठ जी खूब दान पुण्य करते हैं, इन्होंने मंदिर बनवाए हैं, तालाब खुदवाए हैं, प्याऊ लगवाई है और साधु संतों को भोजन कराते हैं। राजा ने उनका सत्कार किया और वह चले गए। इसके बाद दूसरा लड़का एक दुबले पतले ब्राह्मण को लाया, बोला, इन्होंने चारों धामों और सातों पुरियों की पैदल यात्रा की है, व्रत करते हैं और झूठ नहीं बोलते हैं। राजा ने उन्हें दक्षिणा देकर विदा किया। फिर तीसरा लड़का एक साधु को लेकर आया। आते ही साधु ने आसन लगाया और आँखें बंद करके ध्यान करने लगे। लड़के ने कहा, यह बड़े तपस्वी हैं, सात दिन में एक बार।